Hello friends, welcome to ojasstudy. Friends देखेंगे बैंक्स ऑफ इंडिया, जितने भी बैंक के इंडियन बैंक हैं, इंडियन बैंक्स को देखेंगे और वो भी पब्लिक सेक्टर के। ओके, आप देखिए इसको mnemonic method से देखेंगे, जिसे अभी अगर आप लगभग फाइव मिनट्स अगर आप देख सकते हैं तो देख लेंगे। अगर पूरी वीडियो आप देख लेते हैं तो आपको तुरंत के तुरंत याद हो जाएगा, दोबारा आपको याद करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। देखिए सबसे पहले बैंक को कैटेगराइज करें या क्लासीफाइड करें तो बैंक ऑफ इंडिया जो है, बैंक्स इन इंडिया, जितने भी बैंक्स इंडियन बैंक हैं उनको commercial bank, small financial bank and payment bank और कोऑपरेटिव बैंक में डिवाइड किया गया है। इनके चार पार्ट हैं। अब इनमें भी आप देख सकते हैं, इनमें जो कमर्शियल बैंक है, कमर्शियल में पब्लिक सेक्टर और प्राइवेट सेक्टर है। जो मोस्ट प्रोबेबली आपको एग्जाम में पूछा जाता है इन्हीं दोनों से पूछा जाता है। और इस समय पेमेंट बैंक बहुत ही चलन में है, दो हज़ार अठारह से ये भी एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। तो हम इनको देखेंगे। तो पहले हम देखेंगे Public Sector Bank, जितने भी गवर्नमेंट बैंक हैं उनको देखेंगे। तो आपको मैं बता दूं कि टोटल सत्ताईस बैंक पब्लिक सेक्टर के बैंक थे, लेकिन एक अप्रैल दो हज़ार बीस से एक अप्रैल दो हज़ार बीस से आपके पास केवल और केवल बारह Public Sector Bank हैं और इन बारह Public Sector Bank को देखेंगे। देखिए यहाँ पे मैंने लिख दिया, आपको पीडीएफ मिल जाएगी। पीडीएफ आप Telegram channel ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ से आपको पीडीएफ मिल जाएगी। पीडीएफ का पीडीएफ में सब कुछ आपको मिल जाएगा। देखिए बैंक ऑफ बड़ौदा है, और ट्रेडमार्क आप इसको देख सकते हैं, हेडक्वार्टर कहाँ पर है और Establishment कितना है, कहाँ पर है, सब यहाँ पर पीडीएफ में आपको मिल जाएगा, आप देख लीजिएगा। और कैसे याद करना है, अब mnemonic की तरफ चलते हैं। तो mnemonic देखने से पहले एक बार थोड़ा सा ध्यान देंगे कि ज़्यादातर ऐसे बैंक जिनके लास्ट में ऑफ इंडिया लगाए, ऑफ इंडिया, वो सारे बैंक, इन सारे बैंकों का हेडक्वार्टर मुंबई होगा। यानी कि कोई भी ऐसा बैंक जिसके लास्ट में लिखा है ऑफ इंडिया, तो उन, उसका हेडक्वार्टर मुंबई होगा। ओके, दूसरी बात, केवल एक एक्सेप्शन है, देना बैंक। देना बैंक इसका भी हेडक्वार्टर मुंबई है, लेकिन देना बैंक अब जो है बैंक ऑफ बड़ौदा का पार्ट हो गया, यानी मर्ज हो गया है देना बैंक और विजया बैंक। ओके, चलिए जो सत्रह बैंक, बारह बैंक हैं, बारह बैंकों को देखते हैं। और एक बात और ध्यान देना है कि अगर मान लीजिए जो मुंबई के अलग, अगर सब जिनका हेडक्वार्टर मुंबई होगा तो उसके लास्ट में कुछ भी हम ट्रिक नहीं लिखेंगे या फिर mnemonic नहीं बनाएंगे उस जो हमारा हेडक्वार्टर या मुख्यालय होगा। लेकिन अगर मुंबई के अलावा अगर कोई मुख्यालय है तो उसका mnemonic में ऐड कर लेंगे, बस इतना ध्यान देना है। दूसरी बात, ज़्यादातर बैंक उन्नीस सौ में इस्टेब्लिश हुए हैं तो उन्नीस का हम कोई कोड नहीं बनाएंगे, जीरो एट या जीरो सिक्स या थ्री फाइव ऐसे जो होंगे उन्हीं के कोड बनाएंगे। अगर एटीन सेंचुरी का कोई बैंक आता है तो उसमें अगर मान लीजिए एटीन ट्वेंटी का आ रहा है तो हम थ्री डिजिट्स लेकर के बनाएंगे, केवल वन लगाना होगा। इतना बस ध्यान देना है आपको। चलिए देखते हैं।
देखिए, पहला है बैंक ऑफ बड़ौदा, ये इस्टेब्लिश हुआ था 1908 में और इसका हेडक्वार्टर यानी मुख्यालय है बड़ौदा। याद कैसे रखेंगे? बड़े ओहदा वाले साफ बड़े ढंग से करते हैं। थोड़ा सा ध्यान दीजिए, कल्पना कीजिए कि जो भी बड़े पोस्ट पे होते हैं वो लोग क्या करते हैं, आ, गोल मटोल यानी कि घपला बहुत ज़्यादा करते हैं, तो वही साफ़ करते हैं, यानी कि फर्जीवाड़ा ज़्यादा कर देते हैं। तो बस यही याद रखना है, अपने मन में थोड़ा सा एक कल्पना करना है कि बड़े ओहदा वाले साफ़ यानी बैंक को साफ़ या किसी भी चीज़ को साफ़ बहुत ही आसानी से करते हैं या ढंग से करते हैं। तो देखिए एस का हो गया जीरो, ए ए का कोई मतलब नहीं, एफ का होगा एट और इसके आगे नाइन लगा देंगे नाइनटीन, तो उन्नीस सौ आठ हो जाएगा। अब बड़े ढंग से बड़ोदरा ध्यान देंगे। अगर मुंबई हो कहीं भी होगा तो मुंबई के लिए हम कोई कोड नहीं बनाएंगे, नहीं लिखेंगे। नेक्स्ट है बैंक ऑफ इंडिया, इस्टेब्लिश हुआ था उन्नीस सौ छह में और इसका हेडक्वार्टर है यानी मुख्यालय मुंबई है। याद कैसे रखेंगे? इंडिया के बैंक सज़ा देते हैं। अब सज़ा सोचिए, सज़ा देते हैं कैसे नहीं देते हैं? देखिए जितने भी गरीब होते हैं बेचारे पैसे जमा करते हैं, उनके अकाउंट से पैसे कटे कटते रहते हैं और विजय माल्या जैसे लोग लेकर के भाग जाते हैं, तो सज़ा ही तो मिल जाता है। जो भी इंडियन के इंडियन बैंक हैं या इंडिया के जो भी बैंक हैं वो सज़ा गरीबों को देते हैं। तो एक तरह से सज़ा शब्द याद रखेंगे। तो यस का होगा जीरो, जे का होगा सिक्स, आगे लगा देंगे नाइनटीन, तो हो गया उन्नीस सौ छः। और हमने मुंबई के लिए कोई कोड नहीं रखा, जिनके यहाँ इसके यहाँ इसके बाद कुछ नहीं होगा तो समझ लेना कि उसका हेडक्वार्टर मुंबई है। नेक्स्ट है बैंक ऑफ महाराष्ट्र। तो बैंक ऑफ महाराष्ट्र इस्टेब्लिश हुआ था नाइनटीन थर्टी फाइव, उन्नीस सौ पैंतीस में। इसका हेडक्वार्टर पुणे है। याद कैसे रखेंगे कि महाराष्ट्र में माल पानी की कमी नहीं होती। सही बात है, महाराष्ट्र चले जाओ या दिल्ली चले जाओ तो वहाँ पे रोज रोज़गार की या पैसों की कमी नहीं होती। महाराष्ट्र में माल पानी की कमी नहीं होती, तो महाराष्ट्र से बैंक ऑफ महाराष्ट्र आपको याद रहेगा। माल से देखिए ए ए का कोई मतलब नहीं, एम का होगा थ्री, एल का होगा फाइव, आगे लगा देंगे नाइनटीन, तो ये हो गया उन्नीस सौ पैंतीस। अब पानी मैंने लगाया, पानी की कमी नहीं तो पानी से हो जाएगा पुणे। नेक्स्ट है केनरा बैंक, ये इस्टेब्लिश हुआ था उन्नीस सौ छह में और इसका हेडक्वार्टर है बेंगलोर। याद कैसे रखेंगे? केनरा, इससे एक काना शब्द पकड़िए। काना मान लीजिए कि कोई काना व्यक्ति है और काना ने नारा लगा दिया, ऐसे सपोज समझ लीजिए कि बीजेपी के पार्टी में जा रहा था और रैली बीजेपी के रैली में और लगा दिया नारा कांग्रेस का, तो सज़ा उसको बगल वाले ने दे दिया। तो काना के नारा पर सज़ा बगल वाले ने दे दिया। तो सज़ा देखिए एस का हो गया जीरो, जे का सिक्स, आगे लगा देंगे नाइनटीन, तो हो गया उन्नीस सौ छः और बगल से बेंगलोर याद रखेंगे। नेक्स्ट है सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया, इसका मुख्य इसका मुख्यालय मुंबई है और इस्टेब्लिश हुआ था उन्नीस सौ ग्यारह में। तो देखिए याद कैसे रखेंगे, बस इतना याद याद रखिए कि जो भी कहीं भी सेंटर है, हमारा पूरे इंडिया का सेंटर जहाँ पे है वहाँ पे दादाजी रहते हैं, सेंटर में दादा रहते हैं। तो डी का वन, डी का वन, ए ए का कुछ नहीं होता, तो आगे लगा देंगे नाइनटीन, ये हो गया उन्नीस सौ ग्यारह। और देखिए इसके बाद हमने मुंबई चूँकि हेडक्वार्टर इसलिए कुछ कोड नहीं रखा है। ओके, नेक्स्ट है इंडियन बैंक।
इंडियन बैंक इस्टेब्लिश हुआ था 1907 में और इसका मुख्यालय है चेन्नई। याद कैसे रखेंगे? इंडियन बैंक शौक से चुन सकते हैं, यानी कोई भी इंडियन बैंक आप शौक से चुन सकते हैं, ठीक है। तो इंडियन बैंक आप शौक से चुन सकते हैं। एस का जीरो, ए यू का कुछ नहीं, के का सेवन, आगे लगा देंगे नाइनटीन, तो ये हो गया उन्नीस सौ सात और चुन से चेन्नई। नेक्स्ट है इंडियन ओवरसीज़ बैंक। याद कैसे रखेंगे? इंडियन ओवरसीज़ बैंक इस्टेब्लिश हुआ था 1937 यानी कि उन्नीस सौ सैंतीस में और इसका मुख्यालय है चेन्नई। याद रखेंगे इंडियन बैंक सीज मौका पर चूना लगाकर कर सकते हैं या करते हैं। तो सही बात है, जैसे आपने देखा कि बहुत सारे ऐसे बैंक हैं जो सीज हो जाते हैं या पैसों को सीज कर देते हैं, बिल्कुल जब आपकी ज़रूरत होगी उसी समय सीज हो जाएगा आपका पैसा, तो चूना ही लग जाता है। तो इंडियन बैंक सीज मौका पर चूना लगाकर करते हैं। तो मौका से देखिए एम का थ्री, ए यू का कुछ नहीं, के का सेवन, ए का कुछ नहीं, आगे लगा देंगे नाइनटीन, तो ये नाइनटीन थर्टी सेवन और चूना से चेन्नई हो जाएगा। नेक्स्ट है पंजाब एंड सिंध बैंक, जिसका Establishment हुआ था उन्नीस सौ आठ में और इसका मुख्यालय है नई दिल्ली। याद कैसे रखेंगे? याद ध्यान दीजिए कि जब पंजा से सिंधिया, कल्पना कीजिए, वैसे तो दिल्ली में झाड़ू चलता है, लेकिन याद रख करिए कि पंजा से सिंधिया साफ दिल्ली को कर दिए। ओके, पंजा से सिंधिया साफ दिल्ली को कर दिए। याद कैसे रखेंगे? मान लीजिए कि अभी क्या हुआ था, सिंधिया जो है कांग्रेस से बीजेपी में चले गए, तो दिल्ली की जो कुर्सी थी, यानी दिल्ली की कोई से तो कांग्रेस है ही नहीं कहीं दूर दूर तक, लेकिन क्या हुआ, कांग्रेस का सुपड़ा साफ हो गया बिल्कुल ही। तो पंजा से सिंधिया साफ दिल्ली को कर दिए, बस ऐसे समझिए, कल्पना कीजिए। तो यस का जीरो, ए ए का कुछ नहीं, एफ का एट, आगे लगा देंगे नाइनटीन, तो ये हो गया उन्नीस सौ आठ, और दिल्ली से नई दिल्ली रहेगा ये। नेक्स्ट है पंजाब नेशनल बैंक, ये इस्टेब्लिश हुआ था अठारह सौ चौरानवे में, इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली। याद कैसे रखेंगे? पंजा से नेशनल नेशनल नेशन के लिए, पंजा से नेशन के लिए फाइबर नया देख रहे हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि आप तिरंगा फहराते हैं और अब अगस्त आने ही वाला है, तो तिरंगा फहराएंगे तो आपने क्या किया, अपने पंजे से अपने हाथ से नेशन के लिए झंडा आप फाइबर का देख रहे हैं, तो फाइबर, तो देखिए एफ का एट, आई का कुछ नहीं, बी का नाइन, ओके, और आर का फोर, आगे आप लगा देंगे वन, तो ये हो गया एटीन नाइनटीन फोर, और नया देख रहे हैं यानी कि नई दिल्ली। नेक्स्ट है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, इसका मुख्यालय है मुंबई और Establishment हुआ था उन्नीस सौ पचपन में। याद कैसे रखेंगे? जानते हैं आप लालू को, आप याद रखेंगे स्टेट बैंक लालू चलाते हैं, बस। अब जहाँ भी जाएंगे स्टेट बैंक में आप ध्यान दीजिएगा कि ये लालू का है, स्टेट बैंक लालू चलाते हैं। एल का फाइव, एल का फाइव, ए ए यू का कुछ नहीं, आगे लगा देंगे नाइनटीन, तो ये हो गया उन्नीस सौ पचपन, और इसके बाद कोई कोड नहीं है तो इसका मतलब इसका मुख्यालय कहाँ है, मुंबई है। नेक्स्ट है UCO bank. UCO bank establish हुआ था उन्नीस सौ तिरालीस में और इसका मुख्यालय है कोलकाता। आप याद कैसे रखेंगे?
कि यूं तो बैंक पर राम कल ताला लगाएंगे। अब ध्यान दीजिए, लॉकडाउन चल रहा है, लॉकडाउन चलते चलते आप सभी लोग वैसे किसी के पास पैसे नहीं रह गए हैं, और जो बैंक खुल रहे हैं बैंक में भी पैसे नहीं रह गए हैं सब। तो आप कल्पना कीजिए कि अब क्या है, यूं तो राम कल ताला लगाएंगे, तो राम का होगा फोर और एम का होगा थ्री, आगे लगा देंगे नाइनटीन, तो ये हो गया उन्नीस सौ तिरालीस, और कल ताला यानी कि कोलकाता। ठीक है, अगर कुछ यहाँ पे मिलता है इस कोड के बाद तो समझ लीजिए कि उसका मुख्यालय कहीं और है, और नहीं मिलता है तो मुंबई समझिएगा। ओके, चलिए देखिए नेक्स्ट है यूनियन बैंक ऑफ इंडिया, इसका Establishment हुआ था उन्नीस सौ उन्नीस में और इसका मुख्यालय है मुंबई। याद कैसे रखेंगे? अब यूनियन, यूनियन का मतलब ही हो गया कि ग्रुप एक तरह से। तो यूनियन में सोचिए कि यूनियन है, कोई आपने यूनियन बनाया है और उसमें डीपी आपकी लगी है, तो यूनियन में डीपी आपकी है, डीपी बस याद रखना है। तो डी का वन, पी का नाइन, आगे लगा देंगे नाइनटीन, तो ये हो गया उन्नीस सौ उन्नीस, और आगे कुछ नहीं है तो इसका मतलब इसका मुख्यालय मुंबई है। तो इस तरह से हमने कंप्लीट कर लिया जितने भी बैंक थे, किस कैसे बैंक, जितने भी Public Sector Bank थे यानी सरकारी बैंक थे। अब प्राइवेट सेक्टर बैंक की वीडियो नेक्स्ट आएगी, उसमें कंप्लीट करेंगे, और हो सके तो उसमें पेमेंट बैंक्स जितने भी हैं सबको कंप्लीट कर लेंगे। ओके फ्रेंड्स, कैसी लगी ये वीडियो? अच्छी लगी तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें। आप लाइक करिए, और हाँ, अगर पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ के लिए आप Telegram channel ज्वाइन कर लें। Okay, thank you.